Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि smoothening करवाने के बाद इस तरह की गर्मियों में, समर में आप अपने बालों को Maintain कैसे रखें। जैसे कि अब जून july में इतनी ज़्यादा गंदी वाली गर्मी पड़ रही है, तो आप अपने बालों को कैसे Maintain रख सकते हैं अगर आपने जून july में smoothening करवाई है। तो गाइज़, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए गाइज़, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, अगर आपने समर में smoothening करवाई है ना, खासकर जून या july में, तो आपको अपने बालों की बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी। सबसे पहले तो बालों पर बार बार कॉम्बिंग करें, बालों को ज़्यादा गीला मत होने दें। जैसे कि स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, तो ज़्यादा स्वेटिंग की प्रॉब्लम अगर होएगी तो आपके बाल बार बार गीले होंगे, बाल फोल्ड हो सकते हैं गीले होने की वजह से। इसीलिए बालों को ड्राई रखना है, बालों पर बार बार कॉम्बिंग करनी है। आप ना कैचर का यूज़ कर सकते हैं, कैचर की हेल्प से ना इस तरह से आप अपने बालों को कवर कर सकते हैं, जिससे कि आपको बाल डिस्टर्ब भी नहीं करेंगे, ज़्यादा गर्मी भी नहीं लगेगी। जून july में गर्मी इतनी ज़्यादा गंदी वाली पड़ रही है कि हम बालों की केयर करना छोड़ ही देते हैं। बट अगर आपने smoothening, rebonding या केराटिन करवाई है तो आपको अपने बालों की प्रॉपर केयर करनी पड़ेगी, नहीं तो आपको ये बाल बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे। तो इस तरह के कैचर का यूज़ कर सकते हैं, जिसे आपको बिल्कुल लूज़ लगाना है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। इस तरह के जो स्ट्रेच वाले रबड़ बैंड आते हैं ना, ये काफ़ी ज़्यादा सही रबड़ बैंड है, ये इससे आपके बाल फोल्ड भी नहीं होते हैं। तो काम करते टाइम ना आप इस तरह से अपने बालों पर लूज़ पॉनीटेल बना सकते हैं इस वाले रबड़ बैंड से, या फिर स्क्रंचीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। आपको अपने बालों को टाइट नहीं बांधना है, इसके सिर्फ दो ही फोल्ड आपको करने हैं, नहीं तो आपके बालों में बैंड पड़ जाएगा, आपके बाल फोल्ड हो जाएंगे। बिल्कुल लूज़ पॉनीटेल करनी है और वो भी ज़्यादा देर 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 तक के लिए नहीं करनी है, थोड़ी थोड़ी देर बाद इसे खोलते रहना है, बालों को कॉम्बिंग करते रहना है। जून july में वैसे तो हमें smoothening को अवॉइड ही करना चाहिए। अगर कोई फंक्शन या कोई पार्टी है, आपको smoothening करवानी पड़ गई है तो आपको बालों की अच्छी वाली केयर करनी पड़ेगी। तो देखिए, इस तरह के रबड़ बैंड से हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होता है। तो आप इस तरह के रबड़ बैंड का यूज़ कीजिए या फिर स्क्रंचीज़ का यूज़ कीजिए। तो गाइज़, अगर फेस पर बहुत ज़्यादा बाल आते हैं ना, तो आप इस तरह के हेयर बैंड का यूज़ कर सकते हैं। ऐसे hair band local market store में ईजिली ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाते हैं। बिल्कुल वेलवेट वाला ये हेयर बैंड है, इससे लुक भी बड़ी अच्छी आएगी और आपके बाल माथे पे, फोरहेड पर बिल्कुल भी नहीं आएंगे, आपको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करेंगे। इस तरह से आप अपनी smoothening को Maintain करके रख सकते हैं। ये जून और july, August, ये दो तीन महीने होते हैं जब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है। अगर इन महीनों में आप अपने बालों की अच्छी केयर कर लेंगे ना, तो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा। कम से कम एक डेढ़ दो साल तक के लिए आपकी smoothening बिल्कुल टिकी रहेगी।
तो देखिए, ऐसे वाले हेयर बैंड से ना हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होता है, बाल बिल्कुल भी नहीं टूटते हैं। बहुत ज़्यादा देर के लिए आपको हेयर बैंड नहीं लगा के रखना, नहीं तो जहाँ पर आप हेयर बैंड लगाएंगे ना उस जगह पर आपके भी बिल्कुल बैंड पड़ जाएगा। तो गाइज़ ऑयलिंग ज़रूर करनी है, ऑयलिंग को कभी भी स्किप नहीं करना है। आप निहार शांति आंवला ऑयल यूज़ कर सकते हैं समर में। इस बहुत ज़्यादा हैवी हेयर ऑयलिंग नहीं करनी है, बहुत कम ऑयलिंग करनी है, हल्के हाथों से ऑयलिंग करनी है। और इसके बाद आप लूज़ पॉनीटेल या लूज़ ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। तो गाइज़ अगर आपने जून, जुलाई या अगस्त में smoothening करवाई है ना तो अपने बालों पर दही का यूज़ ज़रूर करें। दही लगाने से आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। Smoothening, rebonding, केराटिन करवाने के बाद भी आप दही का यूज़ कर सकते हैं। आपको इसमें कोई भी चीज़ ऐड नहीं करनी है, सिंपल आपको अपने बालों पर दही लगाना है। इसे आधे घंटे के लिए आपको अपने बालों पर लगा रहने देना है। इसके बाद अच्छी तरह से बालों में पानी डालें और फिर शैम्पू कर लीजिए। smoothening करवाने के बाद भी आप दही का यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ आप आलमंड ऑयल, निहार शांति आंवला ऑयल, मस्टर्ड ऑयल और नारियल तेल को मिक्स करके भी आप अपने बालों पर लगाएं। इससे आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम ख़त्म होगी। smoothening करवाने के बाद हेयर फॉल बहुत ही ज़्यादा होने लग जाता है, इसीलिए आप इसे मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। इससे आपकी हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होगा, आपके बाल लॉन्ग टाइम तक स्ट्रेट रहेंगे, स्मूथ रहेंगे, सिल्की रहेंगे। smoothening करवाने के बाद ये मत सोचिए कि आपको ऑयलिंग नहीं करनी है, ऑयलिंग आपको ज़रूर करनी है। समर विंटर दोनों में आपको ऑयलिंग करनी है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे ना तो आपके smoothening लंबे टाइम तक टिकेगी, कम से कम दो सालों तक आपके बाल बिल्कुल स्ट्रेट रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे, सिल्की रहेंगे। जून, जुलाई, अगस्त के महीने में अगर smoothening करवाई है तो अपने बालों का खास ध्यान रखें, नहीं तो आपकी smoothening बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.